दोस्तो नमस्कार मैं हूं भासकर मैं करता हूं सवागत मेरे इस चैनल भासकर खुआसपर दोस्तो दोस्तो आज हम बात करने बाले हैं किस प्रेकर आप सौसट नोडस बहुत ही EVERYKEN किसी भी Q किसी भी स्लिबस को कॉपलेट करने के लिए सॉट नोट बहुत ज्यादा इंपॉर्टन होता है दोस्तों कभी भी कोई भी चैप्टर तब तक कॉंपलेट नहीं होता है जब तक आप उस चैप्टर का सॉट नहीं बना लेते हैं तो आप सॉट नोट अवश्य बनाएं बहुत हु liberate है तो अब मैं आपको बताने जा रहा हम इस वर्दिओ में किह आप किस प्रकार सॉट नोस बनाएं कि लिए को किनकेन चीजिव का ध्यान रखना पड़ेगा तो मैं तो इस वीडियो में फाइव इंपॉर्टनु.िंट इस बताओंगा जिससे जिसको आगर आप अप सबसे पहले जो तीप आता है कि रुक को साथ में खुल का रखिये और बहुत सारे भुक को भी खोल कर रखिए माल लेजी आपके पस NCRT का बुक है कोई एक अडिसनल बुक है साथ में आपका नोर्स है आप तीन कॉपी को खोले एक साथ एक कॉपी और दो बुक को आप खोले अब उन तीनों में से सबसे एजी जो लेंग्वेज उन तीनों में से कोई एक डिफिनेशन को सबसे और सब एक टब्लेशन तक है ताप कोई में बना सकते और अगर अगर वह साइप पेपर का कुछिस कीजिए कि एकBeats lay ले ले उसमें तीन-तीन वर्टिकल लाइन खिची एक पेपर में दो लाइन सब्से पहले ताप चाप्टर का नाम थे लिखेंगे अच्छे तरह से उसके बाद हाप टोपिक को पकड़िए उस टोपिक को अ säger तुनस चार जो भी आप जितने म olduğ website खूले हैं उस टोपिक के बारे में पढ़िए अच्छे सकतर दॉए और उस टोपिक को समझने प्रयास कीजिए अच्छे से पढ़िए मेरा पहला पॉइंट वही है कि यूज मल्टिपल बुक्स वाइल राइटिंग सॉट नोर्स सॉट नोर्स लिखने के समय आप मल्टिपल बुक्स का यूज कीजिए आप किसी एक बुक को पकड़कर सॉट नहीं बना सकते हैं आप कम से कमसे कम 2 या 3 दो बुक्स एक कॉप यह फिर 1 जप 2024 की किया होता है कि आप डिप्रेंट इपर भूंट विक समझ में आएगा इस बुक में पढ़ें एक अलग लेखमें में लिखा हुए私ा अब कि समझें understand the concept what you are writing in your short notes, short notes से लिखने से पहले आप उस concept को बिलकुल अच्छे से समझिए, आप उस concept को अच्छे से समझ लिजिए, उसके बाद ही आप short notes में लिखिएगा, और तो मेरा दूसरा point वही है कि आप उस concept को अच्छे से समझिए, उन तीनों multiple books से जो जो आप देखें हैं, उन book से सबसे easy language जिससे आपको समझ में आ रहा है, वो language का आप उस language से आप उसको अच्छे से समझिए, उसके बाद second में आप उसको अच्छे से समझिए, second point वही है, अच्छे से उसको understand कीजिए, और फिर third में आपको क्या करना है, फिर the third point is कि आपको short notes को अपने copy में लिखना ह अब आप कैसे लिखिए, आप उसको खुद के language में लिखिए, आपका जो language suit करता है, आप खुद के language में उसे लिखिए, आप English में लिख सकते हैं, Hindi में लिख सकते हैं, इंग्लीस हिंदी मिला कर लिख सकते हैं, आप अगर चाहें तो WhatsApp language में लिख सकते हैं, आप Hindi में और जितना हो से की स्वाइब कि वरेड्ट से कर सकते हैं आप अगर कर दिए लिखना चाहते हैं तो एक पेजग में तो एक चाप्टर आए हुआ और आपको एक पेज दो पेज में पूरा चप्टर अना है वहां कापी में बुक में जो आपका 10 ही लिखा हुआ है जो आपका चार पेज में लिखा हुआ है उसके हैं और फोली पेज मैं कम्रेट करना है आपको एक चЕप्टर का सौट लगबक दो पीज का मैक्सिमाम दो से 3 पीज लिए उससे जाना नहीं लिए तो आप 2-3 में अपको पुरा चैप्टर लिखना है तो आप रहे हैं आप इसे पूरे concept का इंडियुफ नॉलिज ले सकते हैं अब मेरा fourth point क्या है तो मेरा fourth point यही है कि आपको short notes को जितना हो सके आप short रखिए जितना हो सके उसे चोटा रखी क्योंकि वो छोटा ही रहने से आप उसे अच्छे से पढ़ पाएंगे और अगर चुटा रहेगा एक चप्टर का अगर आपका नोट बहुत चुटा चुटा थो आप क्या होगा आप उसे इसली पढ़ पाएंगे आप बाद में टेंड्स नहीं रहिएगा चुटा कर सके वहीं लिख यह चिय करण ऊपको समझना चाहिए आप खुद्ध समझ जाएंगे जब भी आप को याद नहीं रहेगा तो अप उपर में जलिंग रहता है वहाँ पे लिख दिजी कि आप equilibrium को EQM कि हैं उसको arrow देके equilibrium लिख दिए उसे क्या होगा सौट बनेगा आपका जो नोट से वो सौट बनेगा अब मेरा पाचवा पॉइंट आपको क्या करना है आपको नोट सको बनाना आपको सुंदर बनाना है तो आप उसे पड़ पाएंगे आप चाहिए लिखे छूटा छूटा यह लेकिन अब लिखे क्लियर जगह दिए बीच में आप एक लाइन छोड़िए भी अगर आवे सकता पड़ता है तो आप लिखे क्लियर छोटा-छोटा यह लिखिए लिखिए ब्यूटिफुल लिखिए और आप अगर हो सकए तो एक प्र आपको कंसे को तीन टाइब ऑल आपको कम से कानब से उतना नोट को €onus tips qya आपको अपनेштर को नोट में सबसे ज्याद ही सब कॉंसेब्स संक्रेक को वर करना है आपको अपने नोट में सारे 27 को और करना है ताकि आप उनी नोट से पूरा फूल भीशन कर सकें क्योंकि आप लिए आप बार बार इक्जाम के सामने तो बार बार आप भूक्स खुल के देख नहीं सकते हैं आपका जो है वही नोट्स ही और मैं आपको बोलना के टाइम को सौटन से रिविजन करना है तो आप सौटन समझना सारा कॉंसेट्ट लिखें और अच्छे थे खुद के भासा मे से लिखना है सारु एक भी कॉंसेट छोडना नहीं है यहीं नोस्ति का एक एक भी टॉपिक छोड़ना नहीं है आपको लिखना तोपिक गटे जो इंप्चेट ाइग्राम तक है उन शोटा करके नत हैं लिगन आलिए最ो दाइग्राम से थाकि आप उसको नजर stairs लेकिन सब कुछ है कुछ भी छोड़ा हुआ नहीं है तो मैंने आपने पांचो पॉइंट को बता दिये अब एक बाद मैं फिर से रिक्याप कर देता हूं पांच पॉइंट को जल्दी-जल्दी कि आपको अमेसा अगर आप 10 तक है तो आपको क्या करना है अगर आप 9 10 के हैं सबसे पहले समझिए लिखने लिखने बहले है उस कंसेबसे ने pan या उसको लिखना है आप cell Pu oggi सकते हैं अपके आप समझ में आना चाहिए नोट्स और आप इसे मिन इसे थे ना पाई कि आप इसे लिग मरेसे और याई कर सकते हैं और आप उससे पुरा चैप्टर को कंप्लीट कर सकते हैं तक आपको विश्वास रहेगा कि हाँ सबस्क्राइए उसी नोट में मेरा पूरा चैप्टर और मेरा मेरा पूरा चैप्टर याद रह जाता अब मैं आपको ऽॉप्स यह आपको द आरह होग तो आप उन देख लीगे वो सिल लेको ह्य moments कर देखत तो फिर भी आप उसससे लगा सकते हैं तो मैं आपको कुछ sample भी दिखा दे आगा हूँ अब आप मेरे notes के कुछ sample देख सकते हैं तो दूस्तों आप देख सकते हैं ये मेरे class 12 का electro statics का notes है जिसमें मैंने एक page को एक A4 side seat को सीट को दो हिस्से में डिवाइड किया है तीन हिस्से में डिवाइड किया है जैसे में मैंने दो वर्टिकल लाइन को ड्रॉ किया है ताकि हम अच्छे से लिख सके आप इस साइड में भी तीन स्पेसे में यह डिवाइड किया हुआ है अब जो इंपोर्टन पॉइंट होता है जैसे कि static स्टेटिक में एंपर्मॉसे का मतलब क्या होता है स्टेटिक में मैंने बस इतना ही लिखा है अगर आप देखें तो यह हुआ फिजिक्स का यभी मैंने बनाया है ऐसे ही सारे चप्रिस का बनाया हुआ है ऐसे बना सकते हैं अगर आप 11-12 में है तो आप इस प्रकार सॉट नोट्स बना सकते हैं यह कैमेश्ट्री का है और मैंस का भी हम बनाए हुए मैंस का भी हम उपको दिखा देंगे देखिए जो जो इंपोर्टन फॉर्मुला उन्हें एक बॉक्स में बनाया है ताकि हम इजली उसे कर सकते हैं अब मैंस का दिखा देते हैं मैंस में कैसा है दोस्तों मैंस का देख सकते हैं यह है 3D Geometry 3D Geometry का नोट्स इसमें मैंने सबसे पहले direction को साइंस के बारे में बात की है अगर आप 11 विल में है तो आपको समझ में आएगा अल्फा बीटा गामा इसमें एंगल्स में रिवाइड करना है सारी इंपॉर्टटंट पॉइंट को उन्हें नोट्स में लिखना है अगर आपको आपको सारी सार्ट नोंट्स कैसे बनाते हैं सारे सब कुछ बता दिया हूँ तो अब आप इसली जाईए उद्शकर सार्ट बारे में, थैंक वोड़िए.